जय हिंद दोस्तों, Exist Academy में आपका पुनः स्वागत है। बच्चों आज फिर से जो हमारी यूपी की श्रृंखला चल रही थी उत्तर प्रदेश स्पेशल के बारे में, उसी की एक क्लास और आज हम लेकर उपस्थित हुए हैं। बच्चों देखेंगे आज हम पढ़ने वाले हैं कि उत्तर प्रदेश में कौन-कौन से ताप विद्युत गृह हैं या ताप विद्युत केंद्र हैं। ताप विद्युत केंद्र का क्या उपयोग है आप लोग जानते होंगे, क्योंकि ये बिजली सप्लाई करता है और बिजली बनाता है। तो यूपी में कहाँ-कहाँ बनाए गए हैं उन चीज़ों को हम यहाँ पर देखेंगे और पढ़ेंगे। देखा जाए तो ये हमारे ऊर्जा संसाधन के क्षेत्र में आता है। ऊर्जा का एक सोर्स होता है जो मानव के हित के लिए बहुत ही कल्याणकारी है। तो बच्चों देखते हैं यहाँ पर, देखिए आपने पहले सुना होगा कुछ ऊर्जा स्रोत होते हैं जो परंपरागत होते हैं और कुछ होते हैं जो गैर परंपरागत होते हैं। परंपरागत का क्या अर्थ होता है? परंपरागत वो होते हैं जो पहले से उनका उपयोग होता चला आ रहा है, और गैर परंपरागत वो होते हैं जिनका उपयोग हम बाद में करना शुरू कर दिए हैं, यानी जिनका उपयोग पहले नहीं होता था और आज किया जाता है। बच्चों आप जानते हैं, जैसे अगर मैं बात करता हूं जैसे ऊर्जा संसाधन के बारे में, पहले इस चीज़ को समझते हैं और फिर आगे हम क्लास को बढ़ाते हैं। जैसे आपसे कहा जाए कि ऊर्जा संसाधन, तो बच्चों ऊर्जा संसाधन में क्या-क्या होता है? ऊर्जा संसाधन में देखा जाए तो दो प्रकार के सोर्स मिलते हैं। एक होता है परंपरागत, परंपरागत, और एक होता है बच्चों गैर परंपरागत, गैर परंपरागत। आपसे अगर हम ये कहते हैं कि बताइए परंपरागत क्या है, तो हम ये कहेंगे कि जिनका उपयोग हम पहले से करते आ रहे हैं, पुरातन समय से करते आ रहे हैं, जो हमारी परंपरा में चला आ रहा है, वो परंपरागत होते हैं। और गैर परंपरागत में क्या होते हैं बच्चों, जिनका उपयोग करना हम बाद में शुरू किए हैं वो गैर परंपरागत है, यानी पहले उनका यूज नहीं किया जाता था लेकिन आज किया जाता है। तो जैसे अगर मैं एग्जाम्पल पे तौर पे लेता हूं, जैसे यहां पर देखेंगे परंपरागत में, तो आप बताइए परंपरागत में क्या यूज होता रहा है, तो आप कहेंगे बच्चों कोयला। कोयला, कोयला का उपयोग हम बहुत पहले से करते आ रहे हैं। ऊर्जा का संसाधन का रूप में सबसे पहले इसी का प्रयोग किया गया, तो ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा बच्चों, इसे कहेंगे हम परंपरागत। और गैर परंपरागत में क्या कहेंगे, इसमें बहुत सारे आते हैं। जैसे आज हम क्या देखते हैं, सौर ऊर्जा का उपयोग करना शुरू कर दिए हैं, पहले ऐसा नहीं था, पहले इसका उपयोग ऐसा नहीं था, है ना। तो सौर ऊर्जा का उपयोग, उसके बाद आज हम क्या करते हैं, पवन ऊर्जा का उपयोग कर रहे हैं, है ना, पवन ऊर्जा। इस तरह से और भी जो हम अब से शुरुआत किए हैं, क्योंकि आपको मालूम होगा पुरातन समय में सोलर प्लांट नहीं चलता था, सोलर से कोई कार्य नहीं होता था, है ना। लेकिन धीरे धीरे विकास किया गया और आज जो है विभिन्न प्रकार के सोर्स बना दिए गए, बहुत सारे एनर्जी सोर्स बने हैं। तो उन्हीं के परिप्रेक्ष्य में आज हम आगे पढ़ेंगे ये उत्तर प्रदेश के प्रमुख ताप विद्युत केंद्र, ताप विद्युत गृह, जिनके बारे में हम समझेंगे कि ये कहाँ पर हैं और ये आ, किस जिले में आते हैं, ये सारी चीज़ देखेंगे। बच्चों यहाँ से क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगा, क्वेश्चन आते रहते हैं और इसको आपको कंठस्थ करना है, याद करना है, फिर देखते हैं। चलिए देखते हैं इसमें कौन कहाँ पर है बच्चों। तो देखिएगा, पहला यहाँ दिया गया है सहारनपुर। आपने सुना होगा, आपको मैंने पहले बताया है कि उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला कौन सा है? सहारनपुर बच्चों। तो सहारनपुर में एक है जिसका नाम है खारा। क्या नाम है? खारा। तो खारा कहाँ है बच्चों? खारा ताप विद्युत यानी विद्युत गृह है, ये कहाँ पड़ेगा? तो आपको पड़ेगा सहारनपुर, ठीक है ना। देखिए जहां जहां मैं स्टार लगाऊंगा वो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, उनको जरूर ध्यान दीजिएगा, ठीक है बच्चों। आप इसको अच्छे से तैयार करेंगे क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक हैं। चलिए, तो खारा कहाँ हुआ? सहारनपुर में। उसके बाद देखते हैं तो बच्चों देखिएगा यहाँ पर देखिए अलीगढ़। अलीगढ़ में क्या है? हरदुआगंज। हरदुआ, अगर आपको याद करना है तो एक तरीका सीख सकते हैं। दुआ कौन करता है? अली शेख लोग करते हैं। अली, अली है ना, जैसे किसी का नाम है, कोई मुस्लिम होता है ना, तो अली नाम दिया जाता है, तो अली शेख कह सकते हैं। यानी हरदुआगंज कहाँ पड़ेगा? तो हरदुआगंज कहाँ पड़ेगा? अलीगढ़ में पड़ेगा। तो हरदुआगंज विद्युत गृह कहाँ पर है बच्चों? तो आप बोलेंगे अलीगढ़ में, ठीक है। उसके बाद देखेंगे यहाँ पर अगला है नरौरा, बहुत फेमस है, कई बार एग्जाम में आया, स्टार क्वेश्चन है। नरौरा विद्युत गृह केंद्र कहाँ है बच्चों? यह बुलंदशहर में। कहाँ पर? बुलंदशहर में। नरौरा विद्युत गृह केंद्र कहाँ है? बुलंदशहर में है। उसके बाद ये अगला है आंवला। अब आंवला, ये इसको प्रोडक्ट में समझिएगा, ये फल नहीं समझेंगे। आंवला क्या है? आंवला एक ताप विद्युत गृह है और बच्चों ये कहाँ पर है? ये बरेली में है। कहाँ पर है? बरेली में है, है ना। तो बरेली में क्या है? आंवला। और अगर केवल आंवला प्रोडक्ट की बात करें तो बच्चों आंवला के लिए प्रसिद्ध है आपका यूपी का प्रतापगढ़, है ना। लेकिन यहाँ पर ये प्रोडक्ट नहीं है बल्कि ये ताप विद्युत गृह है, इसलिए आंवला कहाँ लगाएंगे? बरेली में हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, फिर देखेंगे जो प्रसिद्ध चीजें हैं वो देखिएगा। तो बच्चों यहाँ देखेंगे एक है जवाहर। जवाहर विद्युत केंद्र कहाँ है? एटम पड़ेगा। कहाँ पड़ेगा? एटम पड़ेगा बच्चों। उसके बाद देखेंगे सबसे फेमस क्वेश्चन कौन सा? परीक्षा या परीक्षा बोलते हैं इसको, परीक्षा बांध भी होता है, परीक्षा ताप केंद्र है, विद्युत केंद्र है। तो ये कहाँ पर है? ये झांसी में है। कहाँ बच्चों? झांसी में। झांसी का नाम आपने सुना होगा, झांसी की रानी, है ना। तो झांसी की रानी कौन? लक्ष्मीबाई। तो ये झांसी वही है। तो झांसी में यहाँ पर क्या है? परीक्षा बांध है, ये बहुत पूछा जाता है और परीक्षा बांध भी कहते हैं और परीक्षा क्या कहेंगे? विद्युत गृह है, है ना। चलिए क्लियर हो गया वहां। तो झांसी में क्या है? परीक्षा है। उसके बाद देखिएगा यहाँ पर ललितपुर, ललितपुर विद्युत गृह है बच्चों, ये कहाँ पड़ेगा? तो ये पड़ेगा ललितपुर में। नाम से ही जैसा कि यहाँ पर दिख रहा है कि ललितपुर विद्युत गृह कहाँ पर है, तो ये ललितपुर में पड़ेगा, ठीक है ना। चीजें सामने आ रही होगी। चलिए आगे देखते हैं बच्चों, यहाँ पर है प्रयागराज, यहाँ पर है मेजा। प्रयागराज में क्या है? मेजा।
मेजा विद्युत गृह केंद्र कहाँ है? तो बच्चों कहाँ है ये? प्रयागराज में है। उसके बाद देखेंगे पनकी, पनकी कहाँ पड़ेगा? कानपुर में पड़ेगा। कहाँ पर? कानपुर में। पनकी एक जगह है और वहीं बना हुआ है ये, तो पनकी कहाँ है? कानपुर में। ठीक है, एक सबसे फेमस जो आप पढ़ते आए होंगे, एक है रायबरेली में ऊंचाहार, जिसको एनटीपीसी है ना, एनटीपीसी ऊंचाहार नाम सुना होगा। तो ताप विद्युत ये ग्रह है यूपी का ऊंचाहार में। ठीक है, उसके बाद देखेंगे यहाँ पर क्या है, ये टांडा है। टांडा, टांडा कहाँ है? तो बच्चों कहाँ है ये? अंबेडकर नगर में। कहाँ पर? अंबेडकर नगर में टांडा, है ना। आपको याद होगा मैंने मुख्यालय पढ़ा था, क्या आप कमेंट करके बता सकते हैं कि अंबेडकर नगर का मुख्यालय क्या है? आप लोग कमेंट करेंगे, कमेंट करके बताएंगे, देखते हैं आपकी तैयारी कैसी चल रही है। ठीक है ना। तो मैंने क्या, क्या कहा कि टांडा में क्या है, सॉरी अंबेडकर नगर में क्या है, टांडा विद्युत गृह है। मैंने आपसे एक क्वेश्चन किया है कि अंबेडकर नगर का मुख्यालय क्या है, आप लोग कमेंट जरूर करिएगा। ठीक है बच्चों, चलिए अगला है गाजीपुर। अब देखिए गाजीपुर, गाजीपुर में क्या है? गाजीपुर विद्युत गृह केंद्र है। गाजीपुर में क्या है? गाजीपुर विद्युत गृह केंद्र है। ठीक है ना, तो गाजीपुर का गाजीपुर हो जाएगा। उम्मीद है आपको चीजें समझ में आ रही होंगी। चलिए आते हैं अब मेन क्वेश्चन पे आते हैं, जहां से क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है और बारंबार पूछा जाएगा। तो बच्चों अगर मैं आपसे कहूं बताइए कौन सा क्षेत्र है, तो बच्चों आप कहेंगे यह है सोनभद्र। क्या है? यह है सोनभद्र। क्या है बच्चों? यह है सोनभद्र। और सोनभद्र में देखिएगा यहाँ पर कौन सा ताप विद्युत केंद्र, यहाँ से स्टार है, ये पूरा, ये पूरा पूरा स्टार लगाइएगा, यहाँ से क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। जैसे क्या है, एक है अनपरा, अनपरा, अनपरा विद्युत गृह केंद्र कहाँ है? यूपी में। तो आप क्या बताएंगे? सोनभद्र में। सिंगरौली कहाँ पड़ेगा बच्चों? तो आप कहेंगे सोनभद्र में। उसके बाद ओबरा है, ओबरा कहाँ पड़ेगा? ओबरा पड़ेगा सोनभद्र में। और अगला है रिहंद, तो रिहंद नदी भी है, रिहंद बांध भी है और उसी पर बनाया गया है रिहंद विद्युत गृह। ठीक है ना, तो ये चीजें इसमें आप समझिएगा। तो सोनभद्र में बहुत सारे फेमस हैं, अनपरा, सिंगरौली, ओबरा और रिहंद। बच्चों यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसा कि आपने सोनभद्र का नाम सुना है, सोनभद्र हमेशा एक अपनी प्रसिद्धि बनाए हुई है उत्तर प्रदेश प्रदेश में। मैंने आपको पहले भी समझाया है, सोनभद्र में बहुत सारी चीज़ें, जैसे यूपी की सबसे अधिक जनजातियाँ कहाँ पाई जाती हैं, तो सोनभद्र में पाई जाती हैं। यूपी में सबसे अधिक वन कहाँ पाए जाते हैं, सोनभद्र में पाए जाते हैं। ये सारी चीज़ें मैंने आपको पहले बताया है। तो बच्चों इस तरह से ये पूरा आपका वीडियो है। चलिए एक बार और रिवीजन करते हैं। हाँ चलिए एक बार और समझिएगा। देखिए जब उत्तर प्रदेश का विद्युत गृह बनाया जाने लगा तो ये क्या किया गया, विद्युत गृह के लिए उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत गृह परिषद की स्थापना आज़ादी के बाद पहली बार कब की गई, उन्नीस सौ उनसठ में की गई थी। कब की गई थी? उन्नीस सौ में की गई थी। ठीक है, चलिए एक बार मेरे साथ रिवीजन करेंगे, रिकॉल करेंगे आप लोग। बच्चों मैंने क्या कहा, चलिए आप लोग ध्यान दीजिएगा। मैंने कहा सहारनपुर कहाँ पड़ेगा? सहारनपुर में कौन सा है ताप विद्युत केंद्र है? क्या बताएंगे? खारा है। उसके बाद कहेंगे अलीगढ़ में कौन सा है? तो आप बताएंगे हरदुआगंज है। बुलंदशहर में कौन सा है? नरौरा, बहुत इंपॉर्टेंट है नरौरा। फिर कहेंगे आंवला कहाँ पड़ेगा? तो आप बोलेंगे बरेली में है, आंवला बरेली में। उसके बाद कहेंगे जवाहर विद्युत गृह केंद्र कहाँ पड़ेगा? एटा में। परीक्षा कहाँ पड़ेगा? झांसी में। ललितपुर में ललितपुर। मेजा कहाँ पड़ेगा बच्चों? तो मेजा कहाँ पड़ेगा? प्रयागराज में पड़ेगा। और एक फेमस है पनकी कहाँ पड़ेगा? कानपुर में पड़ेगा। और बच्चों ऊंचाहार, ऊंचाहार में ऊंचाहार यानी एनटीपीसी बोलते हैं इसको, ये कहाँ है? तो आप कहें कहाँ पर? रायबरेली में। अंबेडकर नगर कहाँ है? टांडा में। और गाजीपुर, गाजीपुर में। और बच्चों यहाँ पर देखिएगा सोनभद्र में बहुत सारे हैं, तो इनको जरूर याद रखिएगा। जैसे अनपरा कहाँ है? सोनभद्र में। सिंगरौली कहाँ है? सोनभद्र में। ओबरा कहाँ है? सोनभद्र में। और रिहंद बांध, रिहंद बांध, रिहंद नदी और रिहंद विद्युत गृह केंद्र कहाँ पर है बच्चों? तो आप कहेंगे यह है सोनभद्र में। इस तरह से यहां से बहुत सारे क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेंगे। तो बच्चों इनको क्या करना है, आपको याद करना है, अच्छे से तैयार करना है। आगे भी मैं आगे वीडियो लाता रहूंगा और आपको मैं पूरी यूपी कंप्लीट कराऊंगा और बाद में आपकी एक बहुत बड़ी मैराथन क्लास होगी उत्तर प्रदेश में, जहां से सभी क्वेश्चन का समावेश होगा, आप उसको जरूर देखिएगा। तो पहले क्या करेंगे, पहले आप इसको धीरे धीरे करके तैयार करते रहिए और जिस दिन ये कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपकी मैराथन क्लास आएगी और वो मैराथन आपके किसी भी एग्जाम को फोड़ने के लिए पर्याप्त होगी, आपको कहीं और नहीं पढ़ना पड़ेगा। इससे बेस्ट प्लेटफॉर्म Exist Academy से बेस्ट प्लेटफॉर्म आपको कहीं नहीं मिलेगा। बच्चों जैसा कि Exist Academy पर आपको बहुत सारी चीज़ें मिल रही हैं, जैसे मैथ, स्टैटिक जीके, उसके बाद hindi और उसके बाद और भी देखेंगे तो और अदर नॉलेज वाली चीज़ें भी चल रही हैं और यूपी तो चल ही रही है। और दोस्तों आगे और भी क्लास आने वाली है, आपकी संपूर्ण तैयारी यहाँ कराई जाएगी, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सारी क्लासें दी जाएगी। तो इसलिए आप इस, इस Exist Academy से जुड़े रहिए और इस पर भरपूर मेहनत करिए। हम लोग आपके साथ में हैं और आपका भविष्य उज्जवल होगा, ऐसी मनोकामना है हम लोगों की। तो बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो दोस्तों तो इसको शेयर, सब्सक्राइब और लाइक जरूर करिएगा, जिससे आपके दोस्तों का भी भला हो सके। बहुत बहुत धन्यवाद।